हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं ग्रेवी वाला मंचूरियन, जो कि बहुत यम्मी बहुत टेस्टी बनेगा, एकदम मार्केट स्टाइल। तो प्लीज़ देखना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं अपनी ग्रेवी वाला मंचूरियन। तो ये कुछ सामग्री है गाइस, देख सकते हैं आप। 2 कप हमारा कैबेज है, क्योंकि आज हम cabbage manchurian बना रहे हैं। ये 2 कप कैबेज है हमारा, आप देख सकते हैं। एक मीडियम साइज का प्याज जो चॉप कर लिया है बारीक बारीक। ये 2 स्पून मैदा, ये क्यूब में कटी हुई प्याज, और कुछ ये देखिए 10 से 12 कलियां लहसुन की हैं जिनको हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। एक मिर्च जिसको हमने कट कर लिया है, और ये हमारी अदरक जो कि 1 इंच है उसको हमने कद्दूकस कर लिया है। ये हमने देखिए कैबेज अपना डाल दिया है बर्तन में। तो इसमें पानी बहुत होता है ना, तो इसको पानी को हम स्क्रीच करेंगे। ये देखिए हमने नमक डाला हुआ है, 2 चुटकी नमक डालकर हम इसे मिला रहे हैं। मिलाने के बाद में इसको हम 5 मिनट रख देंगे रेस्ट पर। तो इसका जो देखिए 5 मिनट रेस्ट पर रखने से पानी कितना सारा निकल आया है, जिसको हम स्क्रीच कर रहे हैं। तो धीरे धीरे स्क्रीच करके ये देखिए एक प्लेट में हम रखते जा रहे हैं। ये देख सकते हैं कितना सारा पानी निकल रहा है। ये देखिए इतना पानी निकला हुआ है। तो इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसको हम ग्रेवी में कर लेंगे। ये देख सकते हैं गाइस, आधा कटोरी हमारा पानी लगभग निकला हुआ है। तो इसको हम ग्रेवी में यूज़ करेंगे। ये देखिए गाइस, हमने अपनी जो कैबेज थी डाल दी है बर्तन में। अब इसमें हम कुछ फ्लेवरफुल मसाले ऐड करेंगे। 1 पिंच नमक, क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला था मगर थोड़ा सा अब डालेंगे, क्योंकि पानी निकलने से नमक भी निकल गया है कुछ हद तक। तो अब इसमें हम डालेंगे प्याज, थोड़ा सा प्याज डालेंगे बिल्कुल। ये 1 इंच का जो टुकड़ा हमने कद्दूकस किया था उसी का हाफ डालेंगे। ये हमने रंग के लिए हल्दी डाली है जो कि हमारी थोड़ी हाफ टेबल स्पून है। ये हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, ये हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर। अब क्या करना है देखिए, अब इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच मैदा। देखिए गाइस, 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर। सिर्फ एक एक चम्मच ही हमने मिलाया हुआ है, क्योंकि अभी देखेंगे कि हमारा बाइंडिंग करने लायक हो चुका है या नहीं। अगर ये हमारा बाइंडिंग करने के लिए हो जाता है तो फिर हम और कुछ नहीं ऐड करेंगे। तो ये देखिए बॉल्स बनाते हुए बन रही है हमारी बॉल्स। तो हम इसमें अब और कुछ ऐड नहीं करेंगे।
तो अब इसकी बॉल्स हम बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से करते हुए हम इसकी बॉल्स बना लेंगे और इसी तरह से हम सारी बॉल्स बनाएंगे। ये देखिए एक प्लेट में रखते जाएंगे बना बना करके। ये देखिएगा सारी बॉल्स बनकर हमारी रेडी हो चुकी हैं। तो इनको अब हम फ्राई करेंगे। तो चलिए फ्राई करते हैं। ये देखिए गाइस इस तरह से कर कर हम अपनी फ्लेम को चेक कर लेंगे और एक छोटू सा बॉल हम डालेंगे। तो देखेंगे कि ऑयल में ये बॉल फट तो नहीं रहा है, बैंड सही से हुआ है या नहीं। तो देखिए ये हमारा फट नहीं रहा है, तो हम और नेक्स्ट बॉल डाल देंगे। गाइस ऑयल की जो फ्लेम है वो मीडियम रखें, ज़्यादा हाई फ्लेम पर करेंगे ना तो ऊपर से पक जाएंगे मगर अंदर कच्चा रहेगा, जिसमें कि फिर मैदे का टेस्ट आएगा। इसलिए इसे अच्छे से धीमी फ्लेम पर पकाना ज़रूरी है। ये हमने सारे के सारे बॉल्स इसमें ऐड कर दिए हैं। ये देखिए गाइस जो दो बॉल्स हमने पहले डाले थे वो हमारे कुक हो चुके हैं, तो इनको हम अच्छे से निकाल कर बाहर प्लेट में रख लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और गाइस अगर आप इनको, सबसे अच्छी बात यह है कि आप इनको अगर स्टोर करना चाहते हैं ना तो आप फ्रीजर में स्टोर भी कर कर रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए गाइस अगर स्टोर करना है तो इस तरह से क्रिस्पी बॉल्स बनाकर निकालें। ये देखिए गाइस हमारा हो चुका है, सारा बॉल्स निकल आए हैं। तो अब हम इसमें जो ऑयल एक्स्ट्रा है उसको हम निकाल देंगे बाहर और इसमें थोड़ा ऑयल हम रख लेंगे। गाइस अगर आप स्टोर करना चाहते हैं तो हल्के ब्राउन करिए। ये देखिए गाइस हमने थोड़ा सा रख लिया है ऑयल। अब इसमें हम मसाले यूज़ करेंगे। देख सकते हैं गाइस ये हमने जो 10 से 12 कली लहसुन की ली थी वो इसमें ऐड करेंगे और उनको हल्के से सौटे कर लेंगे। अब ये देखिए 1 सेकंड के लिए ये सौटे हो गई हैं, तो हमने इसमें प्याज डाल दिया है। प्याज को भी चलाते हुए सौटे करेंगे। और अब इसमें जो ये हमने क्यूब्स में काट करके रखे थे ये भी हम इसमें ऐड करेंगे। और इनको बहुत पकाना नहीं है, क्रंची बना रहे इतना पकाना है। अब ये हमने अदरक और हरी मिर्च इसमें ऐड कर दी है, इसको भी हम भून लेंगे। गाइस इसको हमें बहुत नहीं पकाना है, सब्जियों में क्रंच बना रहे तभी अच्छा लगता है। ये देखिए गाइस 2 स्पून हमने ले रखा हुआ है टमाटर केचप, आप इसे स्वाद के अनुसार भी ले सकते हैं। ये ब्लैक ये हमने ले रखा है गाइस 1 स्पून सोया सॉस, जो कि इसमें डालकर हम पकाएंगे। अब हम लेंगे चिली सॉस, ये हमने 2 स्पून ले रखा है चिली सॉस, तो इसको भी इसमें ऐड करेंगे। गाइस हमने जो सोया सॉस लिया है वो हमारा डार्क सोया सॉस है, इसलिए हमने 1 स्पून लिया हुआ है। आप अगर लाइट लेते हैं, लाइट है आपका सोया सॉस, तो आप 2 स्पून ले सकते हैं। आप गाइस में वो जो बचा हुआ पानी रखा था निकाल कर वो ऐड करेंगे, जिसकी वजह से हमारे जो सोया सॉस वगैरह हैं वो जले नहीं। अब इसमें हम गाइस मसाले यूज़ करेंगे। तो देखिए मसालों में हम क्या क्या ऐड करते हैं। गाइस कलर के लिए हल्दी half table spoon, half table spoon red मिर्च, धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून। अब इसको हम भून लेंगे, अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। और गाइस इसकी ग्रेवी को थिक बनाने के लिए ये हमने लिया का कॉर्नफ्लोर 1 स्पून, जिसको हम इसमें यूज़ करेंगे। देखिए मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे पानी। गाइस ये हमने डाल दिया विनेगर, जो कि डालना हम भूल गए थे, ये वाइट विनेगर था। और ये हमने डाल दिया है 1 कटोरी पानी। तो लगभग लगभग हम इसमें 4 कटोरी पानी ऐड करेंगे। और अब हम इसमें देखिए 1 कटोरी पानी में हम कॉर्न स्टार्च ले करके उसको लंस रहित घोल बना लेंगे, जिसमें कि गांठें ना पड़े, गुठलियाँ ना हो। तो उसका हम अच्छे से घोल बना लेंगे। ये देखिए गाइस हम डाल रहे हैं स्वाद अनुसार नमक, क्योंकि अभी तक हमने नमक नहीं ऐड किया था, क्योंकि हमारे जो सोया सॉस वगैरह था, जो सॉसेस थे उसमें नमक था। अगर हम पहले ही नमक ऐड कर देते तो नमक ज़्यादा हो जाता है, इसलिए अपने स्वाद को देखते हुए नमक ऐड करें। ये देखिए गाइस हमने कॉर्नफ्लोर को मेल्ट कर लिया है, यानी घोल लिया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा कर कर ऐड करेंगे और दूसरे हाथ से स्पून चलाते रहेंगे, जिससे कि इसमें गांठें ना पड़े। और गाइस जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए तब तक इसे कंटिन्यू चलाना है। ये देखिए गाइस हमने डाला हुआ है जीरोमोटो। ये आप स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं, बट हम मार्केट जैसा टेस्ट लाने के लिए हमने इसे यूज़ किया हुआ है। अब इसमें गाइस बॉयल भी अच्छे से आ गया। अब हम मंचूरियन बॉल्स इसमें ऐड कर रहे हैं और इन मंचूरियन बॉल्स को हम 1 मिनट तक पका लेंगे। तो ये हमारा देखिए बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो देखिए इसमें हम धनिया की पत्ती से, गाइस हमारे पास ग्रीन प्याज की डंडियाँ नहीं थी, इस वजह से हमने धनिया से डालकर इसको गार्निश किया हुआ है। ठीक है, तो अब हम इसे सर्व करेंगे। तो चलते हैं सर्विंग की तरफ। ये देखिए गाइस, हमने इसको एक बाउल में सर्व कर दिया है। ये देखने में ही गाइस यहाँ पर थोड़ा सा वीडियो अच्छा नहीं आया है क्योंकि लाइट की प्रॉब्लम थी, तो इस वजह से गाइस खाने में तो बहुत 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 टेस्टी एंड स्वादिष्ट है। तो देखिए हम इसमें फॉग लगा रहे हैं तो इतनी स्मूथली हमारी फॉग है जो हमारे मंचूरियन बॉल्स में अंदर जा रही है। तो इतनी टेस्टी, इतनी यम्मी बनकर रेडी हुए हैं। गाइस अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 आप कमेंट करके रिक्वेस्ट कर रहे हैं, कमेंट करके बताइए ज़रूर। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड।